नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GS ki khan BNAAYEGI APKO PEHALBAAN। तो GS ki khan अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पे प्रेस जरूर कीजिएगा। तो आज हम बात करने वाले हैं CURRENT AFFAIRS की। CURRENT AFFAIRS 2 दिसंबर 2023 CURRENT AFFAIRS KI KHAN BNAAYEGI APKO PEHALBAAN। तो ये क्लास डेली सुबह मॉर्निंग में आपकी 7 बजे होती है और सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी क्लास है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल आपके सामने है कि वित्त वर्ष 2023 और 24 की दूसरी तिमाही में भारत की जीडीपी विकास दर कितनी रही है? तो वित्त वर्ष 23 और 24 की दूसरी तिमाही में भारत की, ठीक है ना, जीडीपी विकास दर रही है 7.6% रही है। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा आपका 7.6%, ठीक है ना। इसके अलावा मैंने आपको कई बार बताया दोस्तों यहाँ पर जीडीपी का काम क्या होता है। तो जीडीपी ग्रोथ रेट के जो आंकड़े हैं ये कौन जारी करता है? तो जीडीपी ग्रोथ रेट के आंकड़े जारी किए हैं, ये पेपर में क्वेश्चन पूछा भी गया था, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय यानी कि नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, ठीक ना। तो यहाँ पर आपका एनएसओ ने ये आंकड़े 30 नवंबर 2023 को जारी किए। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा 2023 और 24 की दूसरी तिमाही जो कि जुलाई से सितंबर 2023 की है, इसमें जीडीपी विकास दर आपकी 7.6% है। पिछले वर्ष की तुलना में दूसरी तिमाही की तुलना में आपको दे रखी है। रुपए की तुलना में जीडीपी की बात करेंगे तो यह है आपका 41.74 लाख करोड़ रुपए, यानी कि 41.74 लाख करोड़ रुपए, ठीक है ना। तो आप देख पा रहे हो आप लोग, तो ये है आपके 41,74,312 करोड़ रुपए हैं, ठीक है ना। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर 2023 और 24 की पहली तिमाही जो कि अप्रैल और जून के बीच में थी, ये आपकी 7.8% थी। पेपर में कई बार जीडीपी का फॉर्मूला पूछ लेता है, जीडीपी बराबर होता है C plus I plus G plus X minus M. यहाँ पर सी का मतलब क्या है दोस्तों, यहाँ पर कंज्यूमर एक्सपेंसेस और आपका इंडस्ट्रीज इन्वेस्टमेंट और आपका गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, तो इन सभी का योग, बाकी आपका एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का डिफरेंस, तो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का जो डिफरेंस होता है उसके योग में जोड़ दिया जाता है। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर जीवीए। साधारण शब्दों में जीवीए किसी अर्थव्यवस्था में होने वाले कुल आउटपुट और इनकम का पता चलता है। तो कुल आउटपुट और इनकम का पता चलता है। तो मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है दोस्तों यहाँ पर? इस समय मुख्य आर्थिक सलाहकार है वी अनंत नागेश्वरन और वित्त मंत्री हैं भारत के निर्मला सीतारमण जी हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके सामने है दोस्तों यहाँ पर, अर्जेंटीना के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं बताइए? ए, बी, सी या फिर डी। ये बहुत ही दोस्तों कट्टर राष्ट्रवादी और दक्षिणपंथी नेता हैं और <clears throat> इन्होंने जो है बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक जेवियर को उनके आलोचक अक्सर जो है यहाँ पर पागल आदमी भी कहते हैं। तो सही जवाब हो जाएगा आपका जेवियर मिलेई, ठीक है ना। तो जेवियर मिलेई, तो जिनका भी आंसर आ रहा है जेवियर मिलेई बिल्कुल करेक्ट है। आज मैं आपको बताना चाहूँगा अर्जेंटीना के बारे में।
अर्जेंटीना एक आपका दक्षिण अमेरिकी राष्ट्र है। अर्जेंटीना की राजधानी है आपकी ब्यूनस आयर्स। यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज स्पेनिश है। यहाँ के पड़ोसी देश हैं चिली, बोलिविया, पराग्वे। यहाँ की जनसंख्या मात्र जो है चार करोड़ तिहत्तर लाख है। यहाँ की करेंसी है अर्जेंटीना पेसो। महंगाई दर है यहाँ की आप लोगों की करीब वन फोर्टी थ्री परसेंट और देश की दोस्तों यहाँ पर फोर्टी परसेंट आबादी जो है गरीब है। आप देख सकते हो चालीस परसेंट आबादी जो यहाँ पर गरीब है। अगला सवाल है कि किस देश ने नवनिर्वाचित राष्ट्रपति ने, किस देश के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति ने केंद्रीय बैंक बंद करके अमेरिकी डॉलर को अपनी मुद्रा बनाने के वादे का ऐलान किया है? वो कौन सा देश है जिसके नवनिर्वाचित राष्ट्रपति ने केंद्रीय बैंक बंद करके अमेरिकी डॉलर को अपनी मुद्रा बनाने के वादे का ऐलान किया है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा अर्जेंटीना। तो जिनका भी आंसर अर्जेंटीना आ रहा है बिल्कुल राइट है। तो अर्जेंटीना के जो नए राष्ट्रपति हैं जेवियर मिलेई, तो इन्होंने जो है अर्जेंटीना की अर्थव्यवस्था में शॉक थेरेपी की बात करते हैं ये। तो आपको पता होगा वर्तमान में अर्जेंटीना में जो है 140 परसेंट जो है हाई इन्फ्लेशन से परेशान है और यह उच्च बजट घाटे के कारण उत्पन्न हुई है, ठीक है ना। तो नई सरकार पर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का करीब 44 अरब डॉलर का कर्ज मंडरा रहा है और उसे यह रकम चुकाना होगा, ओके ना। एक डॉलर की कीमत लगभग 360 अर्जेंटीना पैसों है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों यहाँ पर और देखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या है। अगला सवाल है कि केंद्र सरकार ने सीआरपीएफ के महानिदेशक यानी कि डीजी का अतिरिक्त प्रभार किसे सौंपा है? सभी लोगों को वीडियो पसंद आ रही तो लाइक कीजिएगा, क्लास को मिलकर शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए। केंद्र सरकार ने सीआरपीएफ के महानिदेशक यानी कि डीजी का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया है? तो सीआरपीएफ के नए डीजी बनाए गए हैं, मतलब इनको अतिरिक्त प्रभार दिया गया अनीश दयाल सिंह। अनीश दयाल सिंह ये आप लोगों के जो है इस समय आईटीबीपी, आईटीबीपी के डीजी हैं और उन्हें सीआरपीएफ का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, यूपी सरकार ने किस उम्र की महिलाओं को बसों में मुफ्त यात्रा की सुविधा दी है? तो यूपी सरकार ने किस उम्र की महिलाओं को बसों में मुफ्त यात्रा की सुविधा दी है? तो जो भी यूपी की 60 साल से ऊपर की महिलाएं हैं इन्हें यहाँ पर ये बस में जो है फ्री की सुविधा दी जाएगी, ओके ना। और इसमें जो है नई बसें खरीदने के लिए 100 करोड़ रुपए का प्रावधान भी है। चलिए आपको मैं बता दूं यहाँ पर परिवहन राज्य मंत्री कौन है? दयाशंकर जी। इन्होंने बताया है कि 60 वर्ष से अधिक आयु की महिलाओं को रोडवेज में बसों की मुफ्त यात्रा मिलेगी। आपको बता दूं यहाँ पर यूपी के आपके जो परिवहन, यूपी के परिवहन राज्य मंत्री कौन है? स्वतंत्र प्रभार। तो यूपी के परिवहन राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं दयाशंकर सिंह।
सही जवाब हो जाएगा आपका दोस्तों यहाँ पर दयाशंकर सिंह हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस मनाया जाता है 2 दिसंबर को। पता है क्यों मनाया जाता है? भोपाल गैस त्रासदी में जान गंवाने वाले लोगों की याद में 2 दिसंबर को नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे मनाते हैं। इस इसका उद्देश्य है जीवन का, इस दिवस का जो उद्देश्य है दोस्तों यहाँ पर, क्योंकि आपको पता होगा कि भोपाल गैस त्रासदी को दुनिया की सबसे खराब औद्योगिक आपदा माना जाता है, जिसमें लोगों को प्रदूषक नियंत्रण अधिनियम और औद्योगिक आपदाओं के बारे में जागरूक करना है। मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा दोस्तों यहाँ पर भोपाल गैस त्रासदी के बारे में। ये घटना आपकी 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को रात को घटी थी। यहाँ पर भोपाल में आपका यूनियन कार्बाइड, अब जो है डॉब केमिकल्स है, इसमें आपकी जहरीली gas M I C methyl isocyanide gas का रिसाव हुआ था और इस हादसे के मुख्य आरोपी थे वॉरेन एंडरसन। इस हादसे के मुख्य आरोपी वॉरेन हेंडरसन थे, जो इस कंपनी के सीईओ थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, <clears throat> crash fire tender CFT operate करने वाली देश की पहली एयरपोर्ट महिला फायर फाइटर कौन बनी है? Crash fire tender CFT operate करने वाली देश की पहली एयर, ठीक ना, एयरपोर्ट महिला फायर फाइटर कौन बनी है? इनका नाम है दिशा नायक। तो सही जवाब हो जाएगा दिशा नायक हो जाएगा। GMR Goa international airport limited के सीईओ ने कहा है कि हवाई अड्डा बचाव और अग्निशमन के क्षेत्र में ये एक ऐतिहासिक उपलब्धि है। तो इन्होंने नवंबर 2023 में उपलब्धि हासिल की है। क्रैश फायर टेंडर ऑपरेट करने के लिए छः महीने की इन्होंने ट्रेनिंग भी ली है, ठीक है ना। बाकी देश की पहली एयरपोर्ट महिला फायर फाइटर हैं गोवा की दिशा नाइक। तो अब ये नोट कर लीजिए दोस्तों, यहाँ पर इंपॉर्टेंट सवाल है यहाँ पर, ये हमारे भारत देश की पहली एयरपोर्ट महिला फायर फाइटर है। अब ये पेपर में हमेशा हमेशा के लिए क्वेश्चन हो गया कि देश की पहली, दोस्तों आप लोग यहाँ पर नोट कर लीजिएगा यहाँ पर दोस्तों, ये आपकी दोस्तों यहाँ पर देश की पहली, ठीक है ना, एयरपोर्ट महिला, एयरपोर्ट महिला फायर फाइटर है। ओके, देश की पहली मुस्लिम महिला फायर फाइटर है आपकी उत्तर प्रदेश की सानिया मिर्जा। अगर मैं कहूं दोस्तों देश की पहली मुस्लिम महिला पायलट कौन है आपकी, तो क्या होता है मुस्लिम महिला फाइटर पायलट, तो ये आप लोगों की हैं उत्तर प्रदेश की सानिया मिर्जा। चलिए आगे बढ़े, तो ये कुछ कुछ चीजें आप लोग इंपॉर्टेंट है नोट कर लीजिएगा।
इसके अलावा दोस्तों गोवा की राजधानी पणजी है, गोवा के सीएम है प्रमोद सावंत और राज्यपाल है P S Sreedharan Pillai ji. Next question आपके सामने है, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है आपका 2 दिसंबर को। 2 दिसंबर को आपका विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस आपका मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोगों को क्या दिया गया है, अंतरराष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतरराष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों यहाँ पर? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 2 दिसंबर को। तो अंतरराष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस 2 दिसंबर को मनाया जाता है। इसकी थीम याद रखिएगा, परिवर्तनकारी शिक्षा के माध्यम से गुलामी की नस्लवाद की विरासत से लड़ना, fighting slavery legacy of racism through transforming education. परिवर्तनकारी शिक्षा के माध्यम से गुलामी की नस्लवाद की विरासत से लड़ना। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं आज के अंतिम सवाल की ओर। वेस्ट इंडीज ने किस देश, वेस्ट इंडीज के किस देश ने ICC T twenty world cup 2024 की मेजबानी से इनकार कर दिया? बताइए। तो वेस्ट इंडीज का वो देश आपका है डोमिनिका है। वेरी गुड दोस्तों, डोमिनिका देश ने, डोमिनिका देश ने ICC T twenty world cup 2024 की मेजबानी करने से इनकार कर दिया है। आपको मैं बताना चाहूंगा दोस्तों कारण क्या है। डोमिनिका में मैच और अभ्यास स्थलों को तैयार करने के काम में देरी की है, इसलिए उसकी मेजबानी से उन्होंने इनकार कर दिया है। The Hindu newspaper के मुताबिक डोमिनिका संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ जून 2023 में टूर्नामेंट के मैचों के मंचन के लिए चुने गए वेस्ट इंडीज के सात देशों में से एक था। अमेरिका पहली बार किसी प्रमुख क्रिकेट टूर्नामेंट की मेजबानी कर रहा है, ओके ना। तो फिलहाल मेजबान के रूप में अमेरिका के तीन स्थान हैं, ग्रेट पेरी आपका स्टेडियम डलास में, और ब्रोवार्ड काउंटी स्टेडियम फ्लोरिडा में, और आपका नसाउ काउंटी स्टेडियम न्यूयॉर्क में। ये स्टेडियम याद रखना दोस्तों, ये पेपर में आप लोगों से स्टेडियम के बारे में पूछ सकता है आपका, जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। एक आपका grand, grand prairie stadium Dallas में है अमेरिका के, ब्रोवार्ड काउंटी फ्लोरिडा में और नसाउ जो है न्यूयॉर्क में है, ठीक है। चलिए इसके अलावा ICC T twenty world cup ये आपका 4 जून 2024 से 30 जून 2024 तक चलेगा और इसमें पहली बार 20 टीमें भाग लेंगी और इनको चार ग्रुप पांच पांच की टीम में बांटा जाएगा, ठीक है। आइए दोस्तों वेस्ट इंडीज के बारे में आपको बता दूं। वेस्ट इंडीज ये कोई एक देश का कोई नाम नहीं है, मैं बता दूं। वेस्ट इंडीज एक उत्तरी अमेरिका के एक उप क्षेत्र है जो उत्तरी अटलांटिक महासागर और कैरिबियन सागर से घिरा हुआ है, जिसमें तेरह स्वतंत्र द्वीप देश आते हैं। वेस्ट इंडीज में आप लोगों के जो है तेरह जो है आप लोगों के स्वतंत्र द्वीप देश आते हैं और तीन द्वीप समूह ग्रेटर एंटिल्स और आपके लेजर एंटिल्स और आपके लुकायन, तो तीन द्वीप समूह में आपकी उन्नीस निर्भरताएं शामिल हैं।
बाकी डोमिनिका पेपर में आप लोगों का पूछा जाएगा तो देख लीजिए। डोमिनिका डोमिनिका जो है एक उत्तर अमेरिका महाद्वीप में कैरेबियन क्षेत्र का एक द्वीप राष्ट्र है और यह द्वीप ज्वालामुखी और मोटे तौर से पहाड़ी है और इसकी राजधानी है रोसोई। क्या है आपकी? तो इसकी राजधानी है दोस्तों यहाँ पर रोसोयो, ठीक है ना। तो डोमिनिका की राजधानी क्या है? रोसोयो है, ये भी याद रखिएगा, पेपर में पूछा जा सकता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। तो डेली मॉर्निंग में सात बजे आप लोगों की जो है करंट अफेयर होती है, सात बजे करंट अफेयर, और इवनिंग में सात बजे मैं जीएस की क्लास करा रहा हूँ। तो अगर आपको इस तरीके से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं तो ऑल इंडिया लेवल के एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्लास है। क्लास पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।